आज की इस कक्षा में हम वर्ग और वर्गमूल पाठ के प्रश्नावली 2.5 के प्रश्नों को हल करेंगे। अभी तक हमने वीडियो एक में, इसी प्रश्नावली के वीडियो एक में प्रश्न संख्या एक से चार तक हल किया था और वीडियो टू में, पार्ट टू में हमने पाँच से लेकर प्रश्न पाँच से लेकर प्रश्न आठ तक हल किया था। आज इस पार्ट थ्री वीडियो में हम प्रश्न नौ और उसके आगे के प्रश्नों को हल करेंगे। तो प्रश्न नौ है, किसी समकोण त्रिभुज एबीसी में कोण बी बराबर 90 डिग्री, और इसमें फिर दो प्रश्न है। तो हम सबसे पहले चित्र बनाते हैं, ये कोण 90 डिग्री का है, यानी ये समकोण त्रिभुज है। अब पहला प्रश्न लेते हैं ए, यदि ए बी बराबर 6 सेंटीमीटर, हमने यहाँ 6 सेंटीमीटर लिखा, बी सी बराबर 8 सेंटीमीटर, तो ए सी निकालना है। ए सी अर्थात कर्ण, ये ए बी है लंब, ये आधार और ये ए सी कर्ण। तो हम जानते हैं कि समकोण त्रिभुज में पाइथागोरस प्रमेय लागू होता है। तो पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार ये होता है कर्ण का स्क्वायर, यानी यहाँ पर एसी है कर्ण, एसी स्क्वायर बराबर ए बी लंब का स्क्वायर और जोड़ ये आधार का स्क्वायर बी सी स्क्वायर, या ए सी स्क्वायर बराबर ए बी यहाँ पर दिया हुआ है कितना, छः, तो ये छः सेंटी छः स्क्वायर और ये आठ स्क्वायर, तो ये छः का स्क्वायर हो गया छत्तीस और आठ का स्क्वायर हो गया चौंसठ, और ये दोनों जोड़े तो हमारा आ गया एक सौ। या अब एसी बराबर क्या हो जाएगा, एक सौ का वर्गमूल। तो आइए दीर्घ विभाजन से हम एक सौ का वर्गमूल निकालते हैं। हमने एक सौ लिखा, अब एक लंबवत और एक क्षैतिज रेखा खींचते हैं। दाहिनी ओर से हम युग्म पर बार बैठाते हैं, तो एक बार ये हो गया, एक ये। अब एक से अगर हम भाग देंगे तो एक एका एक और ये शून्य आ गया। अब हम इस दो शून्य जो है इसे अब हम इस शेषफल के दाहिनी ओर लिखते हैं।
अब हम क्या करेंगे, इस एक को दुगना कर देते हैं और इस तरह से लिखते हैं कि ये इकाई का स्थान एक खाली रहे। अब यहाँ हम क्या बैठाएँगे कि शून्य आएगा, तो निश्चित रूप से ये शून्य होगा और शून्य से ही हम इस बीस को दो बीस बन गया गुना करेंगे तो ये हमारा हो गया शून्य शून्य शून्य, यानी ये शेष शून्य। तो हमारा सौ का वर्गमूल आ गया दस, तो हमारा एसी आ गया एसी बराबर दस सेंटीमीटर। प्रश्न संख्या नौ का बी, यदि एसी बराबर तेरह सेंटीमीटर, बीसी बराबर पांच सेंटीमीटर है तो एबी ज्ञात कीजिए। फिर उसी तरह से हम बनाएंगे पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार। तो इस बार हमें लंब निकालना है, तो ये फॉर्मूला है ए बी Square यानी लंब का Square बराबर कर्ण का Square यानी यहाँ एसी है, एसी का Square घटाओ आधार का Square यानी बीसी Square, या ए बी Square बराबर ए सी दिया हुआ है तेरह, तो तेरह का वर्ग घटाओ ये पांच का वर्ग, ये हो गया एक सौ उनहत्तर, तेरह का वर्ग करेंगे तो एक सौ उनहत्तर और ये पच्चीस, और ये घटाएंगे तो आएगा एक सौ चौवालीस। इसलिए ए बी बराबर एक सौ चौवालीस का वर्गमूल, और ये आप खुद से निकालेंगे, ये आएगा बारह। तो ये हो गया, इसलिए ए बी बराबर बारह सेंटीमीटर। प्रश्न संख्या दस यह है, एक माली के पास एक हजार तीस पौधे हैं। इन पौधों को वह इस प्रकार लगाना चाहता है कि पंक्तियों की संख्या और स्तंभों की संख्या समान रहे। इसके लिए कम से कम और कितने पौधों की आवश्यकता है। पंक्तियां यानी इसको कहेंगे पंक्तियां, और स्तंभ यानी ऐसे, है ना, ये पंक्तियां और ये यानी ये इस तरह से इसमें लगाना चाहता है जिसमें पंक्तियों की संख्या भी बराबर हो और ये स्तंभों की संख्या भी बराबर हो। तो इसके लिए उसे जो पौधे चाहिए वो वर्ग संख्या के बराबर होने चाहिए। तो इसका यहाँ पर प्रश्न का अर्थ ये हो रहा है कि ये वर्ग संख्या से कम है। तो हम इसे लिखते हैं उपलब्ध पौधे, उपलब्ध पौधों की पौधों की संख्या।
ये है 1030। तो चूंकि हमें वर्ग संख्या में पौधे चाहिए तो इसलिए अभी हम इसका दीर्घ विभाजन के जरिए वर्गमूल निकालते हैं, या कहें दीर्घ विभाजन कर रहे हैं। तो हमने पहले की तरह संख्या लिख दिया और ये लंबवत और क्षैतिज रेखा खींच दिया। अब दाहिनी ओर से ये बार लगाते हैं, यहाँ 10 है तो निश्चित रूप से ये 3 से भाग लेगा, तीन तिहाई नौ, तो ये आ गया 1। अब ये जो 30 है इसे हम शेषफल में लिखेंगे 1 के दाहिनी ओर। अब क्या करेंगे, इस 3 को दुगना कर देंगे 6, और इस तरह से लिखेंगे कि इकाई का स्थान रिक्त रहे। अब यहाँ हम क्या बैठाएंगे कि 130 या उससे कम आए, तो निश्चित रूप से देख रहे हैं ये क्या हो जाएगी, आ, कोई भी अंक बैठाएंगे तो ये 60 से थोड़ा ज्यादा हो जाएगा और ये 130 है तो ये दो बार ही हो सकता है। तो यहाँ 2 हम बैठाते हैं और इस 62 को 2 से गुना करते हैं, तो दो दूनी चार, आ, दो छ, दो छक बारह, तो ये आ गया हमारा 6। यानी अभी जो पौधे हैं उससे 32 पंक्तियां और स्तंभ बन सकते हैं, लेकिन ये 6 पौधे बच जा रहे हैं। तो हमें बचाना नहीं है, और पौधे लगाकर इन्हें पंक्तियों और स्तंभों को बराबर करना है। तो इसलिए हम पा रहे हैं कि ये जो 32 का वर्ग है ये 1030 से छोटा है। तो अगली जो वर्ग संख्या होगी, अगली वर्ग संख्या तो ये होगी 33 का वर्ग, और 33 का वर्ग आप निकालेंगे तो ये आ जाएगा 1089। आप निकाल के देखें। इसलिए वांछित पौधों की संख्या, यानी उसको एक हजार नवासी पौधे हमें पंक्तियां और स्तंभ करने के लिए चाहिए, और अभी उसके पास 1030 है, तो और कितने चाहिए, तो हम इसको घटा के देख लेते हैं। एक हजार नवासी घटाओ एक हजार तीस, तो 9 ये से 0 गया, ये 9 और 8 से 3 गया 5। तो वांछित हमें कितने और पौधे चाहिए, कम से कम 59 पौधे चाहिए।
प्रश्न संख्या 11, एक विद्यालय में 630 विद्यार्थी हैं। खेल शिक्षक ने अभ्यास के लिए इन्हें इस तरह से खड़ा किया गया कि पंक्तियों की संख्या और स्तंभों की संख्या समान रहे। इस व्यवस्था को बनाने में कितने विद्यार्थियों को बाहर जाना होगा? प्रश्न पर पढ़ने से यह प्रतीत होता है कि ये जो 630 है ये वर्ग संख्या से ज्यादा है, इसीलिए वहां से विद्यार्थियों को बाहर जाना होगा। तो आइए इसे हल करते हैं। कुल विद्यार्थियों की संख्या जो दी गई है, कुल विद्यार्थियों की संख्या, तो ये आ रहा है हमारा दिया हुआ 630। तो हम 630 का दीर्घ विभाजन करते हैं, एक लंबवत और एक ये क्षैतिज। अब यहाँ पर बार देते हैं दाहिनी ओर से। सबसे पहले हमें 6 में भाग देना है, तो ये निश्चित रूप से 2 से जाएगा, 2 दूना 4, क्योंकि वर्गमूल में दीर्घ विभाजन में हम लोग जो संख्या लेते हैं उसको फिर उसी से गुना करके भाग देते हैं। तो ये हो गया यहाँ 2। अब क्या करेंगे, इस 30 को इस 2 के दाहिनी ओर लिखते हैं। अब हम इस 2 को दुगना करते हैं और इस तरह लिखते हैं कि दाहिने का एक अंक रिक्त रहे। अब हमें यहाँ पर क्या बैठाएंगे कि ये 230 से कम आए, 230 या उससे कम आए, 230 तो नहीं आएगा, उससे कम आए। तो आ, हम देखते हैं कि क्या बैठा सकते हैं। तो यहाँ कुछ भी बैठाएंगे तो ये 40 से तो ज़्यादा होगा और ये 20 से ज़्यादा है, आ, 200 से ज़्यादा है, है ना। तो 40 से 200 में कितना बार दे सकते हैं, 5 बार में। तो करके देखते हैं, गुना 5, तो पाँच पचे पच्चीस का 5, हाथ में रहा 2, पाँच चौके बीस और दो बाईस, ये तो आ गया है ना। तो हमने यहां रखा 5, यहां रखा 5 और ये 225, क्योंकि 5 से ज्यादा रखेंगे तो काफी ज्यादा हो जाएगा। तो ये हमारा शेष आ गया यहां 5। इसका मतलब कि विद्यार्थियों की संख्या में 5 विद्यार्थी ज्यादा हैं। यहाँ यहाँ शेषफल शेषफल बराबर 5, इसलिए वांछित विद्यार्थियों की संख्या वांछित अर्थ का अर्थ यह है कि जिन्हें बाहर जाना होगा, जितने विद्यार्थियों को बाहर जाना होगा उसे ही हम वांछित लिख रहे हैं। ये है पाँच। अगर 630 में से पाँच विद्यार्थियों को हम बाहर निकाल दें तो जो बचेंगे 625 बचेंगे, तो उन्हें हम पंक्तियों और स्तंभों में इस तरह से रख सकते हैं कि स्तंभ और पंक्तियाँ बराबर रहे। प्रश्न संख्या 12, तीन बटे सात का वर्गमूल दशमलव के चार स्थानों तक निकालिए। तो इसे हम किस तरह से हल करते हैं? तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, तीन बटे सात को दशमलव में बदलेंगे। ये आप स्वयं से भाग करके सात से तीन में भाग करके आप इसे निकालें। मैंने पहले से निकाल रखा है इसलिए मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ, आप इसे अपने से निकाल के वेरीफाई कीजिए। Four two eight five seven one four two. चूँकि चार स्थान तक निकालना है इसलिए हमने लिया है इसे दो दो चार दो छः दो आठ स्थान तक। अब क्या करेंगे, हमें इसका वर्गमूल निकालना है। तीन बटे सात का अर्थात इसका शून्य दशमलव चार दो आठ पाँच सात एक चार दो। और इसे हम किस तरह से निकालेंगे, जैसे पहले करते थे, शून्य दशमलव चार दो आठ पाँच सात एक चार दो, और ये लंबवत हमने खींचा और ये इधर से छैंतीस खींचा। यहाँ पर शून्य पहले हो जाएगा, पहले दिया हुआ है, और ये दशमलव। अब इस दशमलव के दाहिनी ओर जो है वो बाएँ से दाहिनी ओर हम बार लगाएँगे, एक दो तीन चार। और अब जैसे हम पहले भाग देते थे, जिस तरह से करते थे, वो प्रक्रिया आप करें, क्योंकि ये थोड़ी सी लंबी है इसलिए आप इसे स्वयं करें, इसमें थोड़ा समय लगेगा। तो ये आप करके देखेंगे तो ये आ, मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ बराबर आ, ये आ जाएगा जीरो दशमलव छः पाँच चार छः पाँच। लेकिन हमें यहाँ चार स्थानों तक चाहिए, तो चार स्थान तक तो यहीं तक होते हैं, तो ये आ, इधर और आ, लग, आता जाएगा। तो इस चूंकि ये पाँच है पाँचवें स्थान पर, इसलिए हम क्या करेंगे, इस छः को एक बढ़ा देंगे। तो ये जो हमारा परंपरा है, नियम है, ये हम यहाँ पर कर दे रहे हैं सात। ये आप खुद से कर लेंगे, बाकी आ, ये मैंने हिंट दे दिया। अब प्रश्न संख्या तेरह देखते हैं।
तेरह में ये संख्या है दस पूर्णांक दो बटे तीन, इसका वर्गमूल दशमलव के तीन स्थानों तक निकालना है। तो ये देख रहे हैं मिश्र भिन्न है, इसे पहले हम विषम भिन्न में बदल देंगे तो ये आ जाएगा बत्तीस बटे तीन। अब फिर उसी तरह से हम भाग दे के इसका दशमलव में निकालेंगे। अब भाग दीजिए और निकालिए, मैंने निकाल के पहले से रखा है। एक दो तीन चार पाँच छः, ये और भी ये कट नहीं रहा है और आगे तक जाएगा। चूंकि तीन स्थान तक लेना था इसलिए मैंने यहाँ दशमलव के छह स्थान तक लिया है। अब इसका फिर आप इसी तरह से जैसे इसमें किए थे इसी तरह से आप इसका वर्गमूल निकालेंगे। तो ये वर्गमूल आपका दस पूर्णांक दो बटे तीन, अर्थात ये इसका वर्गमूल इस तरह से दस दशमलव छः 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 छः, तो आप स्वयं से इसके निका, इसे निकालेंगे तो ये आ जाएगा आपका तीन दशमलव दो छः पाँच नौ। तो फिर हम देख रहे हैं यहाँ तीन स्थान तक निकालना है और इधर पाँच से ज्यादा है तो इसे हम लिखेंगे तीन दशमलव दो छः छः। ये बारह और तेरह का मैंने सिर्फ हिंट दिया है, इसे आपको स्वयं बनाना है।